कुछ ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स जो आपके डेली लाइफ में आपको बहुत ही काम आने वाले हैं। आपका मुश्किल से मुश्किल काम भी इजी हो जाएगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो हर रोज़ की तरह आज मैं फिर से आप सब के लिए लेकर आ चुकी हूँ कुछ अमेजिंग से टिप्स एंड ट्रिक्स। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पसंद आता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं आज की हमारी पहली टिप को। आज की जो पहली टिप है वो कैंडल से जुड़ी हुई है। अभी गर्मी का टाइम है तो पावर कट भी बहुत ज़्यादा होता है और पावर कट होते ही हम क्या करते हैं, कैंडल वगैरह को जलाते हैं। बहुत जगह जो है इन्वर्टर्स भी हैं, लेकिन बहुत घरों में इन्वर्टर नहीं है, जो कि वो पुराने इसी तरीके को यूज़ करते हैं, कैंडल वगैरह जलाकर ही अपने घर को रोशन करते हैं। लेकिन कैंडल जहाँ हम जलाते हैं, आप देखते होंगे एक प्रॉब्लम आती है, उसका जो वैक्स होता है वो मेल्ट होकर पूरे सरफेस पे गिर जाता है। उसके बाद ये जो वैक्स होती है इसको हटाने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। इसको हम अगर हटा भी देते हैं लेकिन फिर भी आप देखते होंगे थोड़ा बहुत चिपका रह जाता है। तो उसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जहाँ पर भी आप कैंडल को लगाने वाले हों, जलाने वाले हों, खड़ा करके रखने वाले हों, तो उस एरिया पर आप थोड़ा सा ऑयल, कोई सा भी ऑयल आप इस तरीके से उसको स्प्रेड कर दीजिए। उसके बाद जो कैंडल है आप वहाँ पर इसको रखिए। इससे जितना भी वैक्स जो है वो मेल्ट होके नीचे गिरेगा ना, आप देखिएगा कमाल तरीके से जो है ये जो वैक्स मेल्ट होके नीचे गिरता है ना, बिल्कुल भी सरफेस पे चिपकेगा नहीं। जब ये जो वैक्स आप हटाने वाले हो ना, बस इस तरीके से आप हटाइएगा, बहुत ही ईजिली जो है ये आपके हाथों में आ जाएगा। तो बिल्कुल भी ये सरफेस पे चिपका नहीं है। तो उम्मीद करती हूँ आप ये वाली जो ट्रिक है आपको ज़रूर काम आएगी। और दिवाली वगैरह में भी हम जब कैंडल्स को यूज़ करते हैं तो ये ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि घर के अंदर भी हम कैंडल्स वगैरह जलाते हैं तो ये प्रॉब्लम हमारे साथ आती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी टिप। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक करिएगा। चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। जब कभी हम नेल्स को अपने कट करते हैं तो नेल कटर लेते हैं और नेल्स को कट करना शुरू कर देते हैं, लेकिन उसके बाद जो पूरा जो फैलता है ना, फिर उसको समेटने में हमें दिक्कत आ जाती है, क्योंकि जो नेल्स के छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं ना वो सब बिखर के इधर-उधर हो जाते हैं। बड़े-बड़े जो होते हैं उनको तो हम उठा लेते हैं, लेकिन जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं वो हम नहीं उठा पाते हैं। तो उसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर हेल्पफुल लगेगी। तो आपको क्या करना है कि इस तरीके का एक सेलो टेप आप ले लीजिए और छोटे-छोटे पीसेस में आप दो कट कर लीजिए और नेल कटर का ये जो साइड में आप देखते होंगे गैप रहता है, वहाँ पर आप इस तरीके से उस एरिया को दोनों टेप से कवर कर दीजिए। कवर करने के बाद ये आपका बहुत ही यूज़फुल एक जो है कह लीजिए टूल तो है ही, लेकिन बहुत ही अच्छा सा एक और टूल बन जाएगा जिसमें आपके जो नेल्स हैं ना कट होने के बाद कलेक्ट हो जाएंगे। जब भी आप नेल्स को कट करिएगा, जो साइड से निकल के जो पूरे सरफेस पे फैल जाता है ना, और उसके बाद जो उसको इकट्ठा करना पड़ता है, वो वाली दिक्कत आपकी नहीं होगी। आप देखिएगा जो नेल्स है ना वो सब कट के जो सेलो टेप है उसमें चिपक जाएगा। और इसके बाद जब आप अपने नेल्स को कट कर लीजिए तो जो सेलो टेप है उसको निकाल लीजिए। आप देख सकते हैं जो नेल्स हैं इस सेलो टेप पे बहुत ही ज़्यादा चिपके हुए हैं।
एक भी जो है नेल्स जो है वो बाहर निकल के नहीं आया है। और जब आप नेल्स अपने कट कर लीजिए तो ये ये जो सेलो टेप है आप इसको निकाल कर फोल्ड करके आप डस्टबिन में उसको फेंक सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप है, लेकिन आपको ज़रूर काम आएगी। अगर टिप यूज़फुल लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो को एक लाइक करके मुझे ज़रूर मोटिवेट करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारी अगली टिप कौन सी है। अगली जो टिप है वो आलू से जुड़ी हुई है। अभी गर्मी का टाइम है तो इस टाइम क्या होता है ना, आलू बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं या कोई भी वेजिटेबल आप ख़रीद कर लेकर आएँ तो देखिएगा एक से दो दिन में ही वो बहुत जल्दी ख़राब होने लगा है क्योंकि गर्मी ही अभी इतनी ज़्यादा पड़ रही है। तो इसको लंबे समय तक बचाने के लिए आप क्या करिए, जब आप आलू लेकर आएँ, जिस भी बास्केट में आप आलू रख रहे हैं ना, तो वहाँ पर आप पेपर, जो न्यूज़पेपर होता है ना, उसके छोटे छोटे टुकड़े इस तरीके से करके आलू में बिछा दीजिए। तो इससे क्या होता है, आलू जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। तो ये तो कम आलू थे तो हमें इस तरीके से हमने छोटे छोटे टुकड़ों में पेपर रख दिया। अगर आप, होता है ना, बहुत लोग ज़्यादा ज़्यादा आलू लाकर एक बार में स्टोर करते हैं, तो उस टाइम क्या करिए कि आप पेपर बिछा दीजिए, उसके ऊपर आप आलू रख दीजिए, फिर लेयर एक पेपर की दीजिए, फिर आलू रख दीजिए। तो इस तरीके से क्या होता है ना कि आलू जल्दी ख़राब नहीं होते हैं अगर आप ज़्यादा मात्रा में भी आलू ले आते हैं। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल टिप है। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर काम आएगी। चलिए देख लेते हैं हमारी अगली टिप कौन सी है। इस तरह के रेज़र्स हर कोई इस्तेमाल करता है, लेकिन होता है ना कि घर में अगर हम कहीं रखे हुए हैं, जिनके घर में बहुत छोटे बच्चे होते हैं वो इतना जानते नहीं कि क्या है, तो इससे है ना खेलना शुरू कर देते हैं। तो कई बार होता है कि उनकी फिंगर्स जो है वो कट जाती है, या फिर वो रेज़र पकड़ के कहीं पर भी चला देते हैं तो वो जगह कट जाती है, या फिर कभी अगर हम ट्रैवल पे कहीं जा रहे हैं तो कहीं बाहर जा रहे हैं तो हम अपने बैग में रेज़र को रख कर ले जाते हैं, तो उस टाइम बैग भी कटने का डर रहता है। तो उस समय के लिए ये छोटी सी टिप आपको दे रही हूँ, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस तरीके के जो क्लिप्स होते हैं ना, पेपर क्लिप्स वगैरह जो होते हैं, ये आप ले लीजिए और ये जो रेज़र का आगे वाला जो हिस्सा है ना, यहाँ पर इसको इस तरीके से लगा दीजिए। तो ये जो ब्लेड वाला एरिया है अच्छे से कवर हो जाएगा, जिससे किसी तरीके का डर नहीं रहेगा। अगर आप घर में रखते हैं, बच्चे लेते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, इसको खोलना बहुत ही ज़्यादा थोड़ी सी मतलब मेहनत लगती है, छोटे बच्चे उतना जल्दी खोल नहीं पाएंगे। या फिर अगर आप बैग में रखते हैं तो भी आपका जो बैग है वो कटने वगैरह का डर नहीं रहेगा, बहुत ही अच्छे से इसका एक कवर बन जाता है। तो क्या आपने ये जो क्लिप है आपने कभी इस तरीके से इस्तेमाल किया है? अगर नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी ज़रूर यूज़फुल लगी होगी। तो चलिए जी देख लेते हैं हमारी अगली टिप कौन सी है।
तो यहाँ पर लिया है मैंने एक कटोरी और उसमें रख दिया है तकरीबन आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर रखने के बाद आपको यहाँ पर लेना है ऑयल। तो यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है, इसकी जगह आप ऑलिव ऑयल ले सकते हैं या फिर एलोवेरा जेल जो होता है वो भी आप ले सकते हैं। उसके बाद दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स करने के बाद इसको हम कहाँ पर यूज़ करने वाले हैं वो भी आपको बताऊँगी।
हम महिलाएँ क्या होती है ना, पूरे दिन जो है घर का काम करते हैं, बर्तन धोते हैं, कपड़े वगैरह वॉश करते हैं, जिसकी वजह से हमारे हाथ जो है ज़्यादातर टाइम जो है वो भीगे रहते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी लेडीज़ों को क्या होता है ना, फिंगर्स के जो बीच वाले एरिया होते हैं ना, यहाँ पर फंगल इन्फेक्शंस हो जाते हैं। तो उस टाइम ये जो सॉल्यूशन है ना, ये जो हमने हल्दी और ऑयल का जो मिक्सचर तैयार किया है, इसको आप लगा लीजिए। ये वाला काम आप है ना दोपहर के टाइम करिए, जब आप सारे कामों से फ्री हो जाएँ तो अपने हाथों को अच्छे से धोने के बाद उसको कपड़े से पोंछ लीजिए, ड्राई कर लीजिए। उसके बाद ये जो हल्दी और ऑयल का जो मिक्सचर है ना, इसको आप लगाकर तकरीबन 20-25 मिनट आप ज़रूर रखिएगा। इससे आप देखिएगा जो भी आपके उंगलियों के बीच में फंगल इन्फेक्शन जो हो जाते हैं ना, वो बहुत ही कम हो जाएंगे और जो भी इचिंग वगैरह होती है बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि हल्दी है तो हल्दी तो जो है एंटीसेप्टिक का काम करती है, तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर काम आएगी ये टिप। तो चलिए देखते हैं हमारी अगली टिप कौन सी है। हम मिक्सी का इस्तेमाल अपने kitchen में रोज़ाना करते हैं, जिसकी वजह से हम मिक्सी को अपने काउंटर टॉप पे भी रखते हैं। अच्छा, कितने लोगों के मॉडुलर kitchen होते हैं जो कि जो ये सारे जो अप्लायंसेस होते हैं उनको कवर करके रखते हैं, लेकिन हर किसी के जो kitchen है वो बंद वाले नहीं रहते हैं, ओपन ही रहते हैं। तो हम क्या करते हैं, इस तरह के जितने भी अप्लायंसेस हैं वो अपने kitchen काउंटर पे ही रखते हैं, तो जिसकी वजह से कुकिंग करने से जो ऑयल वगैरह होता है वो उड़ के जो हमारे ये जो मिक्सी वगैरह जो होते हैं ना, इनको चिपचिपे बना देता है। कितना भी अच्छे से हम इसको क्लीन कर ले, साफ़ तो रहते हैं, लेकिन आप देखते होंगे वो थोड़े से स्टिकी रहते हैं। तो वो स्टिकीनेस से बचाने के लिए आप एक काम कर सकते हैं, इस तरीके का पॉलीथीन ले लीजिए आप, थोड़ा सा बड़ा लीजिए जिस हिसाब से आपका मिक्सी है उस तरीके से मिक्सी जो है वो पॉलीथीन में आप इस तरीके से डालकर इसको कवर कर दीजिए। तो इससे क्या होता है ना कि जो अगर आप kitchen में खाना बनाते हैं तो उसका जो ऑयल वगैरह जो उड़ता है ना, इसकी वजह से आपके ये जो मिक्सी वगैरह है चिपचिपे नहीं होंगे, बार बार इसको साफ़ करने की आपको झंझट नहीं होगी, इसको यूज़ करना भी बेहद ही आसान ही रहेगा। आप क्या करिए कि इस तरीके से जब भी आपको ज़रूरत हो तो आप इसको खोल कर और अपने जार को कनेक्ट करके आप अपना काम कर सकते हैं और नीचे जो स्विच है उसको भी आप ईज़िली टर्न ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आपका काम जो है वो बहुत ही आसान हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली टिप भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगी होगी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ आज के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको ज़रूर हेल्पफुल लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको इनमें से कौन सी टिप सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगी है। मिलती हूँ कल फिर एक नए वीडियो के साथ कुछ नए अमेजिंग से टिप्स के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.